नमस्कार, ग्लोबल भारत के प्रोग्राम Dark Room में आपका बहुत-बहुत स्वागत है और आज का विषय बहुत इंटरेस्टिंग है। दरअसल हम बात करने जा रहे हैं उत्तर प्रदेश में चल रही राजनीति की। जैसा कि आप सबको मालूम है, उत्तर प्रदेश के युवा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और विपक्ष यानी समाजवादी पार्टी, जिसने लोकसभा चुनाव में बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन किया है, इन दोनों के बीच में जो पार्टी के अध्यक्ष हैं अखिलेश यादव और इधर योगी आदित्यनाथ, इन दोनों के बीच में एक तरीके से देखें तो रसाकशी चल रही है। एक शेर होते हैं, दूसरे सवा शेर बन जाते हैं, फिर पहले वाले सवा शेर से भी ज्यादा होते हैं। कहने का मतलब ये कि आपसी जो गुत्थम गुत्थी है ये बहुत तेज चल रही है और योगी जी तो योगी जी ठहरे हैं, अपने हर फैसले को किसी न किसी तरीके से अदल के बदल के वो करवा लेने में माहिर होते हैं। वैसे अभी उत्तर प्रदेश में चुनाव होने हैं, उपचुनाव होने हैं विधानसभा के, और उसके पहले दोनों दलों में यानी समाजवादी पार्टी और रूलिंग भारतीय जनता पार्टी, इन दोनों के बीच में एक तरीके से कहें वाद विवाद प्रतियोगिता शुरू हो गई है। तो आज हमारे साथ एक बहुत ही बेहतरीन पैनल उपलब्ध है, बहुत वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आ, हम इनके साथ चर्चा करेंगे कि क्या उत्तर प्रदेश में योगी वर्सेस अखिलेश में आगे कौन निकल रहा है और उपचुनाव में क्या होने जा रहा है। क्या अखिलेश जो बातें बोल रहे हैं उनसे जनता पर, वोटरों पर प्रभाव पड़ेगा, या योगी आदित्यनाथ अपनी कुर्सी बरकरार रखते हुए इन उपचुनाव में भी जीत का बिगुल बजाएँगे। हम इंट्रोड्यूस कर दें, हमारे दाहिने तरफ प्रकाश जी हैं, जाने माने पत्रकार हैं, इनसे बात करेंगे। राज्यसभा टीवी यानी संसद टीवी के पूर्व संपादक विशाल दहिया जी भी बैठे हुए हैं। विशाल, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
और ग्लोबल भारत के एडिटर इन चीफ संपादक संदीप हमारी बाईं तरफ बैठे हुए हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत। और बेहद देश के वरिष्ठ पत्रकार, पूर्व में बीबीसी से जुड़े रहे समीर आत्म जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। तो चर्चा की शुरुआत समीर जी मैं आपसे ही करता हूं। ये जो अखिलेश वर्सेस योगी का मामला चल रहा है, ये कहां जाता हुआ आप देख रहे हैं? दोनों युवा हैं और दोनों के बीच में उम्र का भी बहुत फासला नहीं है।
जी हर्ष जी, बिल्कुल सही आपने कहा, दोनों में उम्र का बहुत ज़्यादा फासला नहीं है, लगभग एक ही उम्र के हैं, शायद एक आध साल का फ़र्क हो। और जा कहाँ रहा है तो राजनीति है, तो राजनीति जिधर जानी चाहिए, दोनों का मकसद है कि राजनीति में आगे बढ़ें, कौन ज़्यादा सीटें ले आए, कौन अगला मुख्यमंत्री बने। अब चूंकि अखिलेश यादव विपक्ष में है तो स्वाभाविक है कि अब वो चाहेंगे कि आ, अगली सरकार में, अगली बार वो सरकार में आए, उसके लिए ये सारी चीज़ें हो रही हैं। लेकिन आ, बात यह है कि जो जिस तरह से मुद्दे हावी हो रहे हैं, और मुद्दों में ये है कि कई चीज़ें हैं, एक तो लॉ एंड ऑर्डर है, कानून व्यवस्था अपनी जगह है, और दूसरी ओर ये है कि जो इसका जो अपराधी है, अपराधियों का एक जो जातीय पहचान उसकी जो समझ में आ रही है, जाति और धर्म के आधार पर अगर कहा जाए तो कि कपड़ों के आधार पर पहचाने जा रहे हैं, नाम के आधार पर पहचाने जा रहे हैं, तो उसी हिसाब से सरकार ही लोगों के अपराध को तय कर दे रही है। अब ये इस समय सबसे बड़ा मुद्दा बना हुआ है और एनकाउंटर्स को लेकर, और एनकाउंटर्स में भी जो आरोप लग रहा है, विपक्ष का आरोप लगा रहा है कि वो जाति और धर्म देखकर लोगों का, अपराधियों का भी एनकाउंटर हो रहा है, bulldozer चलाया जा रहा है। हाई कोर्ट ने आज, बॉम्बे हाई कोर्ट ने वहां पर जो बदलापुर में एनकाउंटर हुआ था उस पर भी बड़े सवाल उठाए हैं। उत्तर प्रदेश में भी कई बार सवाल उठ चुके हैं, अभी भी सवाल के घेरे में एनकाउंटर्स हैं। तो इनको लेकर जो चल रहा है, और अखिलेश यादव का अपना उन्होंने सवाल इस पर पहले तो उठाए कि मंगेश यादव को एनकाउंटर हुआ, उसके बाद फिर अनुज प्रताप सिंह, फिर एक मुस्लिम का, तो ये कि जाति धर्म और ये कहा जा रहा है कि बैलेंस करने के लिए क्या एनकाउंटर कर दिए जा रहे हैं, ये बड़ी खतरनाक चीज़ है। और एनकाउंटर्स तो अपने आप ही खतरनाक चीज़ है, अगर उस पर सवाल उठा रहे हैं तो वो जायज़ सवाल है एनकाउंटर करने का। एनकाउंटर्स हमेशा ही सवाल के घेरे में होते हैं। और उत्तर प्रदेश पुलिस खास तौर पर जिस तरह से लगातार या एसटीएफ कर रही है, एक ही तरह की थ्योरी होती है उसकी कि अपराधी को वो पकड़ने की कोशिश की या छुड़ा कर भाग रहा था और उसने गोली चलाई, हमला करने की कोशिश की, पुलिस ने आत्मरक्षा में गोली चलाई, और वो पुलिस और एसटीएफ के हिसाब से या तो उसका पैर पे गोली लग जाती है या फिर कहीं और की वो मर ही जाता है। ये जो चीजें हैं इस पर, ये अपने आप में डेमोक्रेसी के लिए बहुत खतरनाक चीज है कि बिना किसी का अपराध साबित हुए कुछ किए आपने उसको एक अभियुक्त बना दिया और उसके बाद पुलिस ही और एसटीएफ ही उसको तय कर ले रही है कि इसकी, इसको सजा क्या दी जानी।
मामला वहीं रफा दफा यानी कर दिया गया, हाँ। यानी कि बात बिल्कुल सही है। आ, हम विशाल आपके पास आएंगे। समीर जी जो बात कह रहे थे वो ये है कि अगर कानून व्यवस्था बिगड़ती है तो भी विपक्ष आरोप लगाता है कि कानून व्यवस्था बिगड़ रही है। अगर इस तरीके के एनकाउंटर होते हैं जिसमें पुलिस की थ्योरी पर ही कोर्ट भी चलता है, आपको मालूम है हर एनकाउंटर के बाद वो देना पड़ता है, उसकी सफाई देनी पड़ती है, उसकी जांच होती है इंटरनल एक्सटर्नल, तो उसके बाद विपक्ष ये कहता है कि जाति देखकर हो रहा है। अगर ये ना करें तो भी विपक्ष आरोप लगाता है कि आपके राज्य में बहुत चोरियां और डकैतियां और मर्डर बढ़ रहे हैं। सत्ताधारी करे तो क्या करे?
देखिए हर्ष जी, इसके दो पहलू हैं और दोनों पहलुओं को बारीकी से समझना पड़ेगा। पहला पहलू तो जैसे कि समीर जी ने बताया, एनकाउंटर की ज़रूरत और एनकाउंटर की थ्योरी और एनकाउंटर की आवश्यकता, उसकी सफाई, ये अपने आप में एक बड़ा मुद्दा है। और केवल उत्तर प्रदेश की बात नहीं है। मुंबई में एनकाउंटर हुए, महाराष्ट्र में एनकाउंटर हुए, वो सवालों के घेरे में रहे। देश की राजधानी दिल्ली में भी एनकाउंटर हुए। आपको याद होगा नब्बे के दशक में सन 2000 के आसपास कई बड़े आतंकवादियों के एनकाउंटर हुए, तो वो भी सवालों के घेरे में रहे, उन पर भी जांच हुई और ये जांच होना लाजमी है। सवाल उठाना भी लोकतंत्र में लाजमी है और ख़ासतौर पे अगर मुख्य विपक्षी पार्टी है और प्रदेश में विपक्ष के नेता हैं, तो अगर वो सवाल नहीं उठाएंगे तो कौन सवाल उठाएगा। लेकिन इसके पीछे यानी कि इसका जो बेस है उस पर थोड़ी सी नजर डालें तो थोड़ा सा मामला और समझ में आता है। बेस क्या है? बेस है मुद्दा। मुद्दा क्या है? लॉ एंड ऑर्डर, यानी कि कानून व्यवस्था। भारतीय जनता पार्टी ने जब चुनाव जीता, पहला विधानसभा चुनाव जो जीता, जब अखिलेश यादव मुख्यमंत्री थे, जब वो चुनाव हारे, तो उस चुनाव में सबसे बड़ा मुद्दा था कानून व्यवस्था, लॉ एंड ऑर्डर। चुनाव जीता, पांच साल सरकार चलाई, उसके बाद दूसरा चुनाव जीता, उस वक्त सबसे बड़ा मुद्दा था लॉ एंड ऑर्डर, कानून व्यवस्था। यानी कि भारतीय जनता पार्टी का दावा यह था कि हमने पांच साल सरकार चलाई, हमने कानून व्यवस्था बिल्कुल दुरुस्त रखी। कानून व्यवस्था को लेकर पहले जो सरकारें रही हैं उसमें सबसे ज्यादा सवालों के घेरे में समाजवादी पार्टी की सरकार रही है। आंकड़ों पे भी नजर डालें तो भी ये सच ही साबित हो पाएगा। बहुजन समाज पार्टी की जब सरकार रही, बीएसपी की जब सरकार रही, तब भी कानून व्यवस्था को लेकर उतने सारे सवाल नहीं उठे। अब जैसा कि आपने बताया कि उपचुनाव आने वाला है, तो यानी कि वो कौन से मुद्दे हैं जहां पे घेरा जा सकता है। विपक्ष चाहेगा कि सरकार को वहां घेरा जाए जहां वो सबसे ज्यादा ब्राउनी पॉइंट स्कोर करना चाहते हैं, यानी कि सबसे ज्यादा अपना ढिंडोरा पीट रहे हैं। कई सवाल कोर्ट की तरफ से भी उठाए गए, चाहे वो bulldozer से जुड़ा हुआ मामला हो या फिर कानून व्यवस्था से भी जुड़े हुए, एनकाउंटर से जुड़े हुए कई मामलों में आपत्तियां हुई हैं, सवाल उठाए गए। दूसरी सबसे बड़ी बात कि मुख्य विपक्षी दल यानी कि समाजवादी पार्टी लगभग सात आठ साल से सत्ता से बाहर है प्रदेश में। अभी हाल ही में लोकसभा का चुनाव हुआ, उम्मीद से बेहतर प्रदर्शन उन्होंने किया अपने लिए, और भारतीय जनता पार्टी के लिए वो उम्मीद से बहुत कम प्रदर्शन रहा। तो ये वो मौका है जिसको अखिलेश और समाजवादी पार्टी जरूर भुनाना चाहेंगे कि हमने जो एक मोमेंटम बनाया लोकसभा चुनाव में, उस मोमेंटम को हम उपचुनाव में भी बरकरार रख सकें, क्योंकि जो विधानसभा चुनाव है वो भी कोई बहुत ज्यादा दूर नहीं है। दो साल यानी कि 2027 की बात करें, 25 अभी शुरू हो जाएगा और आखिरी के छह महीने तो सबको मालूम है कि चुनावी राजनीति में ही चले जाते हैं। तो यानी कि माहौल आपको अभी से बनाना पड़ेगा, इसीलिए दोनों ही तरफ से उग्र माहौल है। अब योगी आदित्यनाथ के की तरफ अगर नजर डालें तो मुख्यमंत्री हैं, उनके लिए क्यों ये महत्वपूर्ण है? उनके लिए ये महत्वपूर्ण इसलिए है कि उनके मुख्यमंत्री रहते हुए लोकसभा चुनाव में पार्टी की परफॉर्मेंस उतनी बेहतर नहीं रही, बल्कि बहुत ही कमतर रही। तो ये उपचुनाव उनके लिए नाक का सवाल है, उनको इस उपचुनाव में बेहतर प्रदर्शन करना ही पड़ेगा। तो इसलिए वो अपने तरकश में जितने भी तीर हैं वो इस वक्त सब छोड़ रहे हैं।
प्रकाश, अगला सवाल इसी से जुड़ा हुआ जो विशाल बता रहे थे, दोनों तरफ से उग्र माहौल है और उपचुनाव में स्कोर करना, और इसके साथ ही जब दो साल बाद 27 में विधानसभा के मुख्य चुनाव होंगे तो उसमें स्कोर करना, क्या इस वजह से दोनों एक दूसरे से खींचतान में लगे हुए हैं और इस खींचतान में आगे कौन निकलता दिख रहा है आपको?
सर, जैसा विशाल सर कह रहे थे कि दोनों ही लोग अपनी अपनी मजबूती पे खेल रहे हैं, दोनों की का जो कोर पॉइंट है, जैसे भाई हिंदुत्व और कानून के ऊपर, कानून लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर योगी आदित्यनाथ, और जाति वाली जो पॉलिटिक्स है वो जितने भी क्षेत्रीय दल हैं, आप यूपी में रहें तो वो बसपा भी करती है, समाजवादी पार्टी भी, बिहार चले जाइएगा तो आरजेडी का भी वही बेस है। तो दोनों ही लोग वही कर रहे हैं और वो जानते हैं, जैसे सर कह रहे थे कि भाई एक यादव का एनकाउंटर हो गया तो ये तो ये उनके लिए पॉइंट हो गया एक तरह से अखिलेश के लिए कि भाई आप यादवों को चुन चुन के मार रहे हैं, जब बल्कि ऐसे तो विकास दुबे का भी एनकाउंटर हुआ। और सर ने बिल्कुल ठीक कहा कि योगी आदित्यनाथ जब आए अचानक चुन के, जब 2017 में बीजेपी आई, उस समय भी कानून व्यवस्था के ही मुद्दे पर बीजेपी आई, और 2022 में चूंकि फील्ड में घूम रहा था सर, जाटों ने पश्चिम उत्तर प्रदेश में यह तय कर लिया था कि हम एक बड़ा वर्ग, उन्होंने तय कर लिया था कि हम बीजेपी के साथ नहीं जाएंगे, लेकिन ऐन मौके पे वो झुंड जब जाता है बूथ तक, उसके मन में ये बात आ जाती है कि घर की बहन बेटी घर से निकलती है, लेट नाइट आएगी, मुझे ये वोट करना पड़ेगा, और वो जा करके वोट दे रहा है, बाहर आके कह रहा, कह भी रहा है कि हमने सोचा था कि नहीं देंगे, लेकिन वो जाके केवल कानून व्यवस्था वाली बात से, और उस समय तुरंत तुरंत किसान आंदोलन खत्म हुआ था, राकेश टिकैत इतना घूम रहे थे पूरे प्रदेश में, बावजूद इसके योगी आदित्यनाथ चीफ मिनिस्टर बन गए। अभी जो अखिलेश यादव हैं वो बिल्कुल ठीक बात है कि वो चाहते हैं कि लोकसभा का मोमेंटम बरकरार रहे, वो कहीं से भी योगी आदित्यनाथ के सामने छोटा नहीं दिखना चाहते हैं। दूसरा ऐसा भी लगता है चूंकि बीजेपी के अंदर भी तुरंत जो रिजल्ट आए लोकसभा में, कई सारे ताकतें योगी आदित्यनाथ के खिलाफ एक्टिव हुई, ऐसा लगा कि एक धड़ा जो है किसी के इशारे पर योगी के खिलाफ लखनऊ में काम कर रहा है। हालांकि संघ ने बिठा करके या बीजेपी की ही टॉप लीडरशिप कह लीजिए कि उसको मैनेज किया, और अब लगता है जो भाषा है, जो बॉडी लैंग्वेज है और जिस तरह से योगी आदित्यनाथ बात कर रहे हैं, वो यही लग रहा है कि बिल्कुल फ्री हैंड है।
आप जिसमें बेस्ट हैं, आप जो अच्छा करते हैं आप वही करिए। योगी आदित्यनाथ जब सांसद थे तो भी यही करते थे, जब मुख्यमंत्री हैं तो उनकी भाषा, उनका तौर तरीका, काम करने का तरीका, उसमें बदलाव नहीं है सर। दूसरा, जो अखिलेश कर रहे हैं वो भी अपने कोर पर ही खेल रहे हैं, वो एक मौका नहीं बाज देना जाना चाहते कि जहां उनको ये लगे कि जो उनका कोर वोट है उसको ये लगे कि अखिलेश कमजोर पड़ रहे हैं। क्योंकि हुआ तो यही, तमाम गठबंधन के बावजूद हुआ तो यही कि नरेंद्र मोदी लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री बन गए। तो देश तो देख रहा, आप जिस बात को कहकर गए थे कि हम रोकने जा रहे हैं, हम रोक देंगे, आपने उनके नंबर्स कम किए हैं। सरकार में आज भी वही लोग हैं आप जिनके खिलाफ लड़ रहे थे। अब यहां से एक और चीज है सर कि योगी आदित्यनाथ अगर ये उपचुनाव हारते हैं या कमजोर दिखते हैं तो जो बीजेपी में उनके खिलाफ जो खेमा कह लीजिए या दिल्ली में भी कुछ लोग बैठे हैं, वो ये मैसेज देने में सफल हो जाएंगे पार्टी में भी, और संघ को भी एक मैसेज जाएगा कि भाई योगी की ही वजह से आप लोकसभा हार गए थे, जबकि इसमें कोई सच्चाई नहीं है। आपने योगी से तो पूछा भी नहीं लोकसभा का टिकट देने से पहले, लेकिन ये नैरेटिव गढ़ने की कोशिश हुई कि भाई योगी आदित्यनाथ ने आपको लोकसभा हरवा दिया, योगी जी ने ध्यान नहीं दिया और बीजेपी हार गई। योगी आदित्यनाथ को इन लोकसभा चुनाव में बस ये करना है कि जो तीन चार सीटें बीजेपी के पास अभी हैं वो तीन चार सीटें तो कम से कम निकालनी ही पड़ेंगी। आप दस में से आठ मत जीतो, छह मत जीतो, पांच भी मत जीतो, लेकिन जो चार पांच सीटें हैं और उसमें मिल्कीपुर वाली सीट वो प्रतिष्ठित सीट है, आपको वो निकालनी पड़ेगी, नहीं तो वो खेमा और भी तेजी से उस तरफ बढ़ेगा जहां वो चाहेगा कि आपको दो हज़ार सत्ताईस में रोक दे। अखिलेश यादव ये बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। और जहां तक अखिलेश यादव की बात है, अखिलेश यादव ये दस के दस अगर सीट हार भी जाएंगे तो समाजवादी पार्टी या अखिलेश यादव की सेहत पे क्या फर्क पड़ रहा है? उनके खिलाफ क्या कोई खेमा खड़ा हो जाएगा समाजवादी पार्टी में? ऐसा तो है नहीं, लेकिन योगी के खिलाफ ये हो सकता है। और यही कारण है कि दोनों ही लोग बहुत, योगी को होना पड़ेगा अटैकिंग, लेकिन अखिलेश अटैकिंग दिख रहे हैं क्योंकि उनको पता है कि थोड़ा सा भी अगर कोई एक जगह है जहां योगी आदित्यनाथ का नुकसान हो सकता है, वो ये उपचुनाव है और ये पूरी कोशिश की जा रही है।
बिल्कुल प्रकाश, आपने बहुत ही सही व्याख्या की आ, कि योगी दरअसल दो फ्रंट पर लड़ रहे हैं। एक तो इंटरनली अपनी पार्टी के अंदर ही उनकी लड़ाई है, अभी थोड़ी वैसे ठंडी पड़ी है क्योंकि जो दो उप मुख्यमंत्री हैं वो मुख्यमंत्री बनने की जो चाहत थी और उनकी जो कैंपिंग थी दिल्ली में थोड़ी सी अभी ठंडे बस्ते में गई है। लेकिन फिर भी अगर उपचुनाव में जरा सा भी चूक होती है, जरा सा भी चूक, तो योगी पर वो भारी पड़ेगा। संदीप, अब आते हैं आपके पास, एक संपादकीय टिप्पणी करके इस Dark Room के चर्चा को समाप्त करेंगे कि जैसा विशाल कह रहे थे या जैसा प्रकाश जी ने कहा, अभी अगर योगी जरा सी भी चूक करते हैं तो उनकी चूक क्या अखिलेश के लिए बहुत बड़ा मार्जिन दे जाएगा, उनके लिए बहुत ज्यादा फायदा पहुंचा जाएगा, और यही वजह है कि अखिलेश बहुत आक्रामक हो रहे हैं।
देखिए, चूक की जहाँ तक बात है उसकी तो कोई गुंजाइश मुझे दिखती नहीं है। और आक्रामक होने की बात जहाँ तक है, उनके पास, अखिलेश के पास इतना तेवर दिखाने के अलावा और कोई चारा नहीं है, क्योंकि जब जब जो जो स्टेप इन्होंने उठाया या जो जो मुद्दे उठाए उन सब पे योगी हमेशा भारी पड़ते दिखे हैं। साढ़े सात साल हो गया है, जो लॉन्गेस्ट यूपी इतिहास में सबसे लंबा, लंबे समय तक, लगातार लंबे समय तक सीएम बने रहने का रिकॉर्ड बनाया है। आज योगी आदित्यनाथ ने आज साढ़े सात साल वो पूरा कर चुके हैं। तो देखिए, इतने सब कुछ के उनको लगा नहीं था अखिलेश को, जब पहली बार योगी आदित्यनाथ सीएम बने थे तो इनको लग रहा था कि ये तो मठ जाएंगे, जैसा उन्होंने कहा था कि ये तो मठ वापस जाएंगे। ठीक है, बौखलाहट इतनी है कि मठाधीश और माफिया में अंतर नहीं कर पा रहे हैं अखिलेश। ठीक है, एक तरफ जब योगी आदित्यनाथ गाय को पुचकारते हुए फोटो डालते हैं तो ये घोड़े को पुचकारते हुए फोटो डालते हैं। जहां तक इनकाउंटर का मुद्दा उठाया, इनकाउंटर पे लपेटने की कोशिश की, जबकि देखिए अगर आप मुद्दा उठा रहे हो तो उसके आंकड़ों को, जैसा विशाल जी ने बोला, आंकड़े देखने चाहिए। मुलायम सिंह सरकार में सबसे ज़्यादा इनकाउंटर हुए हैं यूपी में, चार सौ निन्यानवे इनकाउंटर, मतलब इनकाउंटर तो बहुत हुए, लेकिन चार सौ निन्यानवे जो मारे गए लोग इनकाउंटर में, योगी सरकार में उतने नहीं मारे गए हैं। कम समय में ही मुलायम सरकार में ज़्यादा लोग मारे गए। बीएसपी की गवर्नमेंट में इससे ज़्यादा, बीएसपी की गवर्नमेंट में भी योगी सरकार से ज़्यादा इनकाउंटर में मारे गए लोग हैं। तो इनकाउंटर का मुद्दा आप क्यों उठा रहे हो, पहले अपने देखो कि क्या हुआ था। दूसरी बात, इनकाउंटर क्यों हो रही, जनता जनता खुश है, जनता ने लॉ एंड ऑर्डर को लेके योगी सरकार को चुना था। लॉ एंड ऑर्डर को लेके जनता बहुत खुश है, तभी दोबारा चुन के आई है। और इस मुद्दे को लेके कभी भी गर्माहट नहीं हो रही है। मतलब जो एक मास मूवमेंट बनना चाहिए, मास एग्रेशन होना चाहिए, वो नहीं दिख रहा है। अखिलेश वो खड़ा नहीं कर पा रहे हैं। उसकी सबसे बड़ी वजह यही है क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर पे जनता को ज़्यादा उनसे योगी से नाराज़गी नहीं है, उनको लग रहा है कि नहीं सही है। जहाँ तक जाति की बात है, जाति की बात कर रहे थे तो जब राजपूत को ठोक दिया तो बोल रहे हैं कि अब राजपूत को ठोक दिया, पहले यादव को ठोका था तो यादव यादव कर रहे थे, अब बोल रहे हैं कि इनकाउंटर ही गलत है। भाई तो इनकाउंटर तो सबके लिए गलत है ना, चाहे यादव हो, चाहे राजपूत हो, चाहे मुस्लिम हो। तो पहले तो आप जाति जाति का मुद्दा उठाते हो, फिर जब वो कोई और भी अपराधी है, चाहे वो राजपूत हो, यादव हो, ब्राह्मण हो, जब इनकाउंटर की शुरुआत ही योगी गवर्नमेंट में जब हुई तो विकास दुबे वो ब्राह्मण था, लेकिन वो अपराधी था ना, वो ब्राह्मण था, यादव था, उससे क्या मतलब है? ये तो मुद्दा ही नहीं होना चाहिए। दूसरी बात, जो साढ़े सात साल पूरा किया, और अभी उपचुनाव की जो आप लोग बात कर रहे हैं, ये उपचुनाव में जो दस सीटों पे होना है उसमें पाँच सीटें पहले से भी बीजेपी के पास थी और पांच में सपा, आरएलडी, सब मिला के थे शायद। तो जहाँ तक अभी की स्थिति है उसमें पाँच क्या छः से सात सीटें तो बीजेपी के पास रहने वाली हैं और ये बौखलाहट जो है अखिलेश का वो उसी का नतीजा है मुझे लगता है।
उपचुनाव में बौखलाहट का नतीजा है। तो Dark Room में आज हमने चर्चा की कि उत्तर प्रदेश में जो योगी और अखिलेश के बीच आपसी खींचतान, एक दूसरे से आगे निकलने की जो होड़ चल रही है, उसमें क्या सही है और क्या गलत। देश के चार वरिष्ठ पत्रकारों के साथ इस चर्चा को समाप्त करता हूं इस नोट के साथ कि दरअसल जहां से शुरुआत हुई थी, समीर जी ने शुरुआत की थी कि एनकाउंटर लास्ट रिसॉर्ट होना चाहिए, उसके पहले अदालतों में जरूर ले जाना चा-, जाना चाहिए अपराधियों को, कोशिश ये होनी चाहिए पुलिस की, क्योंकि आ, फैसला करना अदालतों का काम है। लेकिन साथ ही ये है कि हमेशा जो एनकाउंटर होता है वो किसी जाति विशेष, धर्म विशेष के लोगों का नहीं होता है, एनकाउंटर होता है अपराधियों का, और बाद में उनकी जाति या धर्म निकालना ये कहीं से सही नहीं है। और तीसरी बात, जिन आंकड़ों की बात विशाल ने की या संदीप ने की, आंकड़े बताते हैं कि हर सरकार में एनकाउंटर हुए हैं, यानी कि एनकाउंटर पुलिस करती है, पुलिस प्रशासन करता है, अपने हिसाब से करता है, उस पर राजनीति करना बहुत ठीक नहीं है। जनता को यह तय करना होगा कि क्या वो सुकून से हैं, क्या राज्य में वारदात कम हुई हैं, क्या लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बेहतर हुई है कि नहीं, और जनता इसी हिसाब से आने वाले तमाम चुनाव में फैसला करे। फिलहाल ग्लोबल भारत पर Dark Room में इतना ही। नमस्कार।